स्वाब प्राइन यह देखकर आपको खुशिस जरूर हुई होगी है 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 एक बार मेरी जीरो ग्राविटी मशीन से खराबियां सुधार दो उसके बाद स्लक्टेरा में हमारा राज होगा क्यात्रेन के पास साउंड को लेकर बहतरीन आइडिया है साउंड दिखाई नहीं देती पर उनकी इफेक्ट्स कावी पावफुल होते हैं और मेरे बारे में क्या प्रोफेसर क्या तुम मिस्टर मनी बैक के इन्वेंशन के बारे में नहीं बताओगे आहाँ डॉक्टर कॉलाउस की आर्टिफिशल स्लक्ट टेक्नॉलिजी पर रिसर्च कर रहे हैं सर्क्वेंटेन की बक्वास रिसर्च पर ध्यान मत दीजिए मैं आपको मेरे कुछ और खोज दिखाता हूं मैंने तुमसे कहा था कि दुबारा वापस माताना तुम और तुम्हारे पागल रोबोट्स तुम मुझ से कभी छुटकारा नहीं पा सकते तुम्हारी अंटी ग्राविटी मशीन किसी काम की नहीं है तुबायस और नहीं तुम्हारा ये बिकार सा साउंड एम्प्लिपायर अब चलो फ्यूचर से बात करते हैं मेरे फ्यूचर से हमें मदद चाहिए आज से यहां के सारे रिसोर्च मैं ही डारेक्ट करूंगा ओके इलाइशेन तुम्हारी मदद चाहिए जल्दी इस कुफा में सिर्फ मेरा साइंस चलता है देखो मेरा रोबोस लक्स फ्यूचर यह गुफा मैं हमेशा से यहां आना चाहता था आए साइस की वाता छोड़ो जी मुझे गुफा अट्री आपके साइस की वाता छोड़ो जी कुछ नहीं आनना महीं तो अपनी इंस्टिंक्स पर काम करता रहा और मेरे इंस्टिंक्स कहे रहें कि लंच टैप हो गया और अगर यह साइंटिस इतने बड़े जी नियस हैं तो यह होट्ला उन्होंने सारे लोगों को कहां कायब कर दिया और मुझे तो कोई स्लक्स भी नहीं दिख रहें सारे स्लक्स छिप गए हैं और मैं हूँ कैथरीन तो तुमने बदमाश साइंटिस्ट के बारे में कंप्लेंड की थी कुविंटन हमेशा सही अजीब रहा है और इस बार तो उसने सारी हदे पार कर दी तो क्या किसी ने भी उसका सामना नहीं किय हम साइंटिस्ट हैं स्लक्स लिंगर नहीं है इसलिए हमने तुम्हें बुलाया है सही कहा मैं ऐसी दुनिया देखना चाहता हूं जहां लोग सुछ मेरे ही रोबो स्लक्स इस्तमाल करेंगे इससे मुझे याद आया अगर केसी के पास रोबो स्लक मिला तो उसे सजा मिलेगी म मुझे तुम्हारी ये बक्वास नहीं सुननी यह क्या मेरी बाप खत्म नहीं हुई थी हां मुझे लगता है खत्म हो चुकी है मैंने सोचा ता बात करके हम इसे सुलजा सकते हैं पर तुम आसानी से मानने वालों में से नहीं लगते मुझे लगता है कि तुम अब तक मुझे ठीक से चानते नहीं हो इलाई शेन मैं जानता हूँ कि तुम कौन हो तो मेरे काम के बारे में सुनाई होगा मैं तुम्हें सही काम करने का और लोगों से माफी मागने का एक आखरी मौका दे रहा हूँ नहीं तो नहीं तो हम लड़ेंगे सही पहचाना वहाँ अब आगा मसा तुम्हारे कंधे पर जो स्लग है मैं उसे खत्म कर तूंका तुम्हें मेरे स्लग्स कम मजाक उड़ाया है यह अच्छा नहीं किया स्पीशीज इंफरनर्स अटक मोद्स फ्लाश फायर इंफरनर्स नौवक्रा उस लक्से निपटने का तरीका धूंडो बुपी क्या तुम ठीक हो हम तो लड़ाय यह होने से पहले ही हार गए मैंने सारी स्लिंगर्स की इंफरमेशन पहले से निखाल कर रखी है जिसने कभी स्लग्स शॉट किये हैं जिसमें तुम तुम्हारे दोस्त और तुम्हारे डाड विल शेन भी शामिल हैं। वो तुम्हें एक मिनिट में हरा देते मुझे शायद दो मिनिट लगेंगे। तुम्हारे डाड भी बिलकुल तुम्हारी तरह एक स्लग लवर थे। तुम्हें एक जैसे एराकनिट स्लग की चाल सतरा बार लड़ने के लिए इस्तमाल की है। और तुम्हारी ये चाल इस बार भी नाकाम्याब रही है। और मेरे रोबुट स्लग्स तुम्हारे बक्वा स्लग्स और पुरानी तर्कीमों से जीतते ही रहेंगे। तो शायद मुझे तुम्हें कुछ नई तर्कीमे दिखानी होंगी। क्या। इसकी कोई इंफर्मिशन नहीं है। ओए! स्मार्ट स्लग्स लिंगा हमेशा पगल साइंटिस्ट को हरा देंगे। क्विंटिन, खेल खत्म। खत्म। जब मैं वापस आऊँगा तो तुम्हें दिखातूंगा। तुम अभी यही हो। सहीगा, जल्दी से भागया हो यहां से, हम लोग तब तक थोड़ी अरे थोड़ी सी पेट पुजा कर लेते ना। हमें उसके लिए तयार रहना होगा। मुझे लगता है वो ज़रूर वापस आएगा। वो ज़रूर अपनी सीक्रेट लाब में गया होगा। होश में आओ, कॉड। तुम वीडियो गेम्स कुछ ज्यादा ही खेलते हो। सारे साइंटिस्स के पास सीक्रेट लैब्स नहीं होती। महान एलाइश शेन और उसके पक्वास लग्स। उसे लगता है कि उसके पास हर ताले की चावी है। उसे पता नहीं है कि साइंस क्या कर सकता है। अब मैं उसे दिखाऊंगा कि अब आगे क्या होगा। ओ जरूरूर जहीं कहीं होगा। मुझे लगता है उसके पास ऐसा हत्यार होगा जिससे वो हम पर हमला करेगा। लाने दो जी। उसे अपने खतरना हत्यार लाने दो। एक बार प्रॉंटो अपना पेट भर लिया रहा। तो वो किसी भी हत्यार से लड़ सकता। बस एक ही प्राब्लम हाई जी। तुम लोगा के पास इस कैन का ओपना रही क्या। अब मेरा दिर और भी बुरा होगे जी। तुम्हें पता नहीं कि तुम्हारे साथ आगे क्या होने बारा है। अब तयार हो जा मकाबले के लिए। मिकास पर चलो। कॉल्ड उस पर हमला करो। एलाए अब क्या करें। बस जिन्दा बचो। फोस्क्रालर स्लग फार्बॉल प्रोटेक्शन। फ्लोपर स्लग। प्रोटेक्शन की जफुरत नहीं है। चेक कर रहा था। उसका कुल वीक स्पाट जरूर होगा। बक्वास शॉट ट्रिक्टी पर मेरा कोई वीग स्पोट नहीं है तुम और तुम्हारे ये बक्वास लागी सबसे बड़े वीग स्पोट हो तो अब चा करे मुझे ये कहना पसंद तो नहीं पर भागना होगा बस इतना ही भागो स्लग लेवर्स मेरी कमाल की टेक्नोलोजी से टार कर भागो देखा इलाइश शेन भी तुम्हें मुझसे नहीं बचा पाया ये तो काफी शर्मनाग बात थी देखो ऐसी कोई बात नहीं है क्वेंटन के पास कमाल की टेक्नोलोजी है इसका मतलब ये नहीं की वो जीत लिया मेरा होप रॉक्स लग तो उसे छू तक नहीं पाया लोगी आपको तुम उस बेकसूर पथर को क्यों मार रहा हूँ अच्छा वा तुम सही सलामत वापस आ गए पर इस आवाज से तुम सिफ नहीं रहोगे सब्सक्राइम एक जगे जानती हूं जहां हम चिप सकते हैं एक सीकर्ट लाब होगा शायद प्लीज ठीक है मैं गलत थी सभी साइंटिस्ट के पास एक सीक्रेट लैब होता ही है वैसे क्वेंटिन की प्रॉब्लम क्या है वो स्लक से नफरत क्यों करता है वो सिर्फ नफरत नहीं करता वो उनसे डरता भी है वाके यह संकर अच्छा लगा तब से जब वो एक्सिडेंट हुआ था जब हम छोटे बच्चे थे जब हम स्लक बालोजी डिपार्टमेंट फिल्ट्रिप पर गये हुए थे क्विंटन को हमेशा से बंद दर्वाजे खोलना अच्छा लगता था वह वहां दो दिन था जब तक स्क्योटी ने उसे ढून नहीं लिया तब से वो बिलकुल बदल गय है और उसकी सारी खोच स्लक्स के बगार जीने पर है हाँ स्लगोफोबिया शायद इससे बात बन सकती है अरे जालिम और जिदी क्यान तू अपनी जिद्स से मुझे बहुत बहुत कुस्सा दिला रहा है ओके प्रांटो तुम एक जीनियस हो जीनियस क्या गां मैं जीनियस पर कुछ advanced technology की जरूरत है जो चाहिए वो सब हमारे पास है लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी हमें थोड़े वक्त की जरूरत है उसके लिए मेरे पास कुछ अच्छे आइडियाज है हाँ ये कितना पोरिंग है महान होने का फाइदा क्या है अगर मैं लोगों पर राज नहीं कर सकता हूं तो इलाई शेइन मैं राउंड ट्री के लिए तैयार हूँ तुम कहा हो अभी वो बिजी है पर मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ पर आगाये तुम आंटी ग्राविटी लेकर तुम कब सुद्रोगे उससे मेरा तुम कुछ नहीं बिगार सकते ही मजे इसके लिए मेरा रोबो स्लग भी वेश्ट नहीं करना पड़ेगा जितना तुम खुद को स्मार्ट समझ पे हो ये पत्थर फैकते वक्त तुम उतने ही जंगली लगते हो शर्म की बात है भागो भागो जंगली तुम मुझसे नहीं बच्पाओके बस तुम्हें इतना ही याद रखना है घबरा मत नूडल तुम ये कर पाओगे बावा मुझे नहीं लगता कि एक बेकार स्लग हम लोगां कुछ जीता सकता जी कोई भी स्लग बेकार नहीं होता प्रॉंटो फ्लॉपर्स भी नहीं तुबायस हार गया है मैं जा रही हूँ याद रहे उसे बस रोकना है हीरो बनने की कोशिच मत करना और खुद को चोट मत पहुचाना अच्छी सलाह है जाओ वापस अपने लाद में क्या बात है तुबायस क्या हुआ कुछ कहो के नहीं मेरे पास कहने के लिए कुछ है इतमें मजा हैगा हाहा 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 यह तो शायद कैथरीन की आवाज है उसके सामने कभी चिलाने की शर्ट मत लगाना कॉर्ड काम हो गया जाने के लिए तैयार तो तैयार हो जाओ दोस्तों चलो अब इस क्विंटिन को हराया जाए शेन गैंग स्टाइल में मुझे जाने दो क्विंटिन चार सो डेसिबल में भी तुम्हारी आवाज में दम नहीं है उसे नीचे रखो क्विंटिन हमारा ये नया मेगा मेका मेक तुम्हारे उस पुराने मेका को चटकी में हरा देगा उसे आराम से नीचे रखो क्विंटिन और अपने हाथ उपर गरो हम तुम्हें हराने वाले हैं मजाग अच्छा दा मैं इस मशीन पर सालों से काम कर रहा हूँ तुम्हें ये बकवाज मशीन बनाने में कितना वक्त लगा पांच मिनिट 45 मिनिट समझे इसे पर बात करने के लिए मुझे इससे भी कम वक्त लगेगा तीन हिस्से बरबाद हो चुके हैं बुरी तरह से जरा करीब जाकर उस पर ट्रिपल कॉम्बो से हमला करो हाईस अटाग इंफरनस प्रोटेक्शन डाउनलोड कर यह कितना बोरिंग है रेतागेटिंग हाई-फाइब ट्रिक्षी पता है प्रॉब्लम है उन्हें ढूंड़ना पड़ता है ट्रेंग करना पड़ता है उनका ख्याल रखना पड़ता है पर हम यह सब क्यों करें जब अमन गिनट श्लक्स पैदा कर सकते हैं और मेरे पास यह है उसने हमला कर दिया है राइट पे चलो नहीं लेफ्ट जाओ मेरे राइट को भी तुम्हारे राइट को ओ यह क्या कोई बात नहीं ट्रिक्षी कोड तुम्हारे पास दूसरा हाथ है ना उसे इस्तमाल करो यह क्या अब क्या करें इलाए जैसा कि तुम जानते हो इस प्लैन के 87 परसंट चांसेस है फेल होने के इलाए अपना काम कर रहा है हमें अपना काम करना चाहिए अब देखने की बात यह कि मैं तुम्हें और कितनी देर तक परेशान करूं चलो चलो अरे मियार रुप जाओ शायद थोड़ी देर और यह चल रहे हैं यह मशीन अब ज्यादा देर तक नहीं डिखने वाली है यह वह भी आज टेक्निकली तो लगता है कि अबरान कोने वाला है कंट्रोल छूट रहा है मेरा भी यहाँ मैं पूरे कंट्रोल में हूँ शर्मनाट बात है अब तो मैं छोड़ूँगा नहीं कोशिश करके देखो हिम्मत की साथ देता हूँ और एक बात याद रखो तुम्हें हराते वक्त मैं तुम्हें तुम्हें तुम्हारी आखों में देखना चाहता हूँ क्या तुम्हें लगा हमें एक रोबॉर्त बना रहे हैं तुम्हें रोबॉर्ट को हराने के लिए वो भी सिर्फ v enforcement में तुम्हें क्या लगता है हमें इतनी भी समझ नहीं है हमने तो बस एक ग्यान ओपनर बनाया है और तुम इतने ओवर कॉन्फिडेंट हो कि तुमने मुझे ये करने का मौका दिया अपना कमाल दिखाओ नूडल फ्लॉपर स्लग मेरे उपन वक्त आ गया है मैं यहां हूँ मिस्टर स्मार्ट जहां सब शुरू हुआ था और ख़त मैं करूंगा तुम्हारे लिए ड्रॉ हो जाएगा ब्लास्टर खाली है मैंने यहां तक आने के लिए सारे स्लग्स खदम कर दिये यहां ओ तुम्हें हराते वक्त मैं तुम्हारी आँखों में देखना तुम हराओगे मुझे वो भी बिना ब्लास्टर और काल्पनिक स्लग्स के साथ मेरा ब्लास्टर खाली है इसका मतलब यह नहीं कि मेरे पास स्लग्स नहीं है बहुत अच्छे दोस्तों तुम्हें ट्रांस्फोर्म भी नहीं होना पड़ा बहुत अच्छे इलाए अच्छा है यह चीज तूटी नहीं जब तक वह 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 तुमने तुमने मचे बचाया बस करो गुद्गुदी हो रही है मुझे कुछ नहीं हो रहा है पता नहीं मैं कैसे शुक्रिया आदा करूं शुक्रिया चलो शुरुवत तो अच्छी है जट सहाब यहां आने ही वाले हैं तुम्हें उन्हें बहुत कुछ कहना होगा क्विंटिन अब तुम्हारे हवाले तुम तो मेरे वकील नहीं हूँ बहुत जल्दी पहचान लिया सुना है कि तुम स्मार्ट हो और तुम्हें पता है मैं स्मार्ट लोगों की बहुत इज़त करता हूँ कि अब तुम्हें जब तुम्हें